कि टाइप आफ रेजिस्ट्रेशन यह स्क्रीन पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि यह सब करते हैं कि अब आपको इस काटेगरी में फॉल हुए तो रेजिस्ट्रेशन कराना ही कराना आप रेन हम पढ़ेंगे वालेंट्री रेजिस्ट्रेशन रेजिस्ट्रेशन बाई देम तो यह सब चीजे हम लोग बाद में करते हैं पहले हम आते हैं मैंडेटरी के उपर जो में आपकी डाइस डाइस अच्छोग दे रहे हैं इस तफ वाइस आगे बढ़ते हैं कल लोगों ने रिजिस्ट्रेशन क्या है कैसे होगा क्या बैने फेट से इनको कवर अप कर लिया है तो इस का जो अबाउंट है वो इस पैसिफिक एरियास को ले करके भी है ऐस पर दा सेक्षन स्ट्रेशन नहीं ध्यान है आपको आंसर लिखते समय तो कोई दिक्कत नहीं है अगर इस्टार्ट तो होई गया था अवरी सप्लायर शाल भी लैबल टू रजिस्टर इन दा स्टेट और यूनियन टेरिटरी सर इसमें यह स्टेट और यूनियन टेरिटरी जो है उसका वर्ड यूज़ किया गया और साथ में यह अदर स्पेशल कैटेगरी को छोड़ दिया गया अदर दैन स्पेशल कैटेगरी किसलिए छोड़ दिया गया और कौन से स्पेशल कैटेगरी में पूरी बात को आप समझे जो जी एस टी का एरिया है यह पूरा इंडिया कवर अप करता है ओल ओवर इंडिया हां सर इतना तो समझ में आता है कि यह इंडिया को कवर अप कर रहा है अब इंडिया में अगर हर जगे लिमिट एक ही जैसी रख दी जाए तो जोग्रिफिकल कंडिशन्स और एकनॉमिकल कंडिशन्स हर एक लिमिट हर एक एरिये की क्या सेम है तो आपका जी नहीं सरसेम नहीं है क्योंकि स्ष्माद τι लुए पैए यह सब अलग इसमें अगर हम इनको डिवाइट करें इस तरह कुछ टमे तो कहीं पर पलिटिकल कंडिशन्स है इअ आप जाएं पर पालिटिकल कंडिशन्समाइन अब उसकी बात अगर करी जाए, तो JN के एक अभी latest example में है, जिसकी हम बात कर सकते हैं, ऐसे ही कुछ states जिनको convert करके लाया गया, तो यह सब चीज़ें कहां दे रखी हैं, यह जो पार्ट हैं, अलग-अलग division के लिए, यह सा हमारे constitution में दे रखे हैं, जिसको मैंने पिसली बार भी ह हिंदी में संभिधान दे रखा था, कि इन लोगों के लिए VIP treatment अलग-अलग करा जाएगा, सर ऐसा किस लिए कर रहे हैं, उसकी वज़े बिटा देखिए, कि अगर हिल एरिया है, तो हिल एरिया में business उतना तो रंद नहीं कर पाएगा, जितना की plane area में, या फिर कोई remote area है, त टेरिरिस्ट वाले position में हो, तो वहाँ भी business उन नहीं कर रहा, तो ऐसी जगे पर जहाँ business उन नहीं कर रहा, उस जगे support भी करना है, और limit को भी manage करना है, क्योंकि benefits देने हैं, सर benefits आप कैसे दे सकते हैं, यह तो अच्छी बात है, कि आपने limit जो है, बताई कि act में 40 lakhs रखी ग अब इस 40 lakhs के दाएरे में यह लोग अगर नहीं आ रहे हैं, तो फिर इनका registration ना किया जाए, कि अब इनका registration नहीं करेंगे, अच्छी बात है, यह लोग टेक्स नहीं दे रहा है, registration में नहीं आ रहे हैं, ठीक, इसलिए मैंने कल आपको benefits पढ़ाए थे, benefits में आपने देखा था कि अगर registration नहीं होगा, तो बहुत सी problems हो जाएंगे, benefits कहीं नहीं मिलेंगे, उस benefits के लिए registration होना ज़रूरी है, तो अब यह सागर limit की मजबूरी में फच जाए, तो GST के registration के benefits हैं, वो क्या इन लोगों को मिल मिल पाएंगे, नहीं मिल पाएंगे, किसी वजह से इस category को हम लोगों को समझना जरूरी होगा, इस तरीके से यहां पर यह देखिए, the government में request, special category, dash, dash, यह सारी theory है, इसको जब पढ़ना हो, तो rewind करके आप इसको देख लिजेगा, मैं direct, आपको समझाने के level पे आता हूं, इ सबसे पहले, special category, state means, सबसे पहले, special category, जो की कम है, उनको हम लोग अलग कर दें, यह special category, सर कहां पर define है, मैंने बेटे आपको बताया था, कि constitution में जो article है, उनमें define है, देखो, constitution of India है, कौन सा article है special category के लिए, अभी तो हो सकता है, कि यह आपके लिए important ज्यादा नहीं हो, मुहम है, आपने hand raise किया है, अब यहाँ पर article 279A4G, यह हमारे लिए एक important article है, अभी सब इस्टुडेंट नहीं याद कर पाते, मगर यह भी examination के further आगे purpose के लिए बहुत use होता है, 279A4G, 4G तो आप लोगों को याद हो जाएगा 5G, 4G करते रहते हैं, 279 जो है, यह वाला इतनी easily याद नहीं होता, तो 269 में था, पहले याद करवाया था एक, उसी आगे बढ़ करके पहुंच जाहिएगा, इसमें कौन कौन सी states आ रही हैं, उनको देखते हैं, जम्मू अरुनाचल प्रदेश, आसाम, हिमानचल प्रदेश, मेगाले, सिक्केम और उत्तराकंड, यह जितने भी एरियाज हैं, इन में अगर आप ध्यान दें, तो इन सब में हिल से जुड़ा हुआ एरिया है, जो इस्पेशल काटेगरी में आते हैं, अरुनाचल प्रदेश, आसाम, जे एनके, मनीपूर, मेगाले, मिजोरम, नागालेंड, सिक्केम, त्रिपुरा, हिमानचल प्रदेश, उत्राकंड, एक्चोली फॉल अंडर दा स्पेशल काटेगरी, मगर इसमें से सब को नहीं रखा गया है, अब सर इतना पढ़ते पढ़ किस तरह से देखिएगा इसको, यह जितना लिखा पढ़ा है, उसकी यह प्योर समरी है, यह अगर आप अपनी कॉपी में बना लेंगे, तो आपके लिए चैप्टर का पॉर्शन, पर एक्ट का कॉंसेप्ट इक्दम क्लियर हो जाएगा, यहां पर सबसे पहले जब हम बात क करते हैं, तो जी अश्टि की बात करते हैं, उसी में पड़ रहा हैं, तो इसमें से जी डिफाइन करता है गोड्श को, तो यह बिटा गोड़््च की लिमिट के लिए चला गया, एस डिफाइन करता है सर्विसस के लिए, यहां पर रेजिस्टेशन, जो लोग दोनों या ब सबसे इंपर्टेंट स्टेट हैं उनको देखते हैं ये स्पेशल करटेगरी सबसे इंपॉर्टेंट इस्टेट हैं जिनकी हमें जिनको हमें हैल्प करनी ही करनी है यहां पर लिएंग स्टेंडर्ड भी बहुत पीछे हैं तो यह फोर जो इस्टेट हैं इनको आपको याद कर लेना होगा के लिए अगर इंडिया का थोड़ा सा माप जुंदगी में कभी इस तरीके से अगर देखा होगा तो वो थोड़ा ऐसे होगा यहां लास्ट में होगा यहां पर यहां अरिया दिखना है लाश्ट वाला यह बॉंडरी लाइन है इसके इधर एक कंट्री है क्या नाम है उसका मेरे देशवासियो कुछ इतना सुनो इसके इधर कौन सी कंट्री है मिजूराम मेरे दिल में कभी कभी ख्याल आता है मिजूराम एक कंट्री है मिजूराम चलuition भूल गाए होगा आप लोग मिजूराम हमारे उत्तरपदेश जैसा है इसस्टेट है हमारा देश आई है यह दूसरी था गांट्री नहीं अगर अगर हिंदुस्तान की पैडाईश है तो आजाज दिन फॉज जब एंट्री करी थी उदर से तरफ से तो बहुत ही इंपोर्टन चीजें देशित की सबाते हैं तो यह हमारी एक कंट्री का पोर्शन है जो दर की बॉंडरी लाइन बनाता है और उस बॉंडरी लाइन पे लिविंग स्टंडर्ड जो है वो बहुत ही पीछे है वहां के समय में जब हम बात करते हैं इसको आपको याद रखना होगा ना इस लिमिट को तो इसलिए याद रखिए कि जब हम इस्ट इंडिया की तरफ जाते हैं यह अंग्रेजों वाली इस् पर यह सबसे उपर जो दे रखा है यह कौन सा स्टेट आता है है कोई क्लास में कि सब गायब हो गए है सर है अच्छा तो यह विशाम्दा है मैं बता देता हूं यह आपका जो स्टेट आता है यह आता है अरुनाचल प्रदेश अरुनाचल प्रदेश के अच्छा फॉरन बात कौन सा आता है सर नागालेंड बहुत सांदार जा रहे हैं इसके बाद यह हो गया नागालेंड नागालेंड के बाद कौन सा आएगा मनीपूर और मनीपूर के बाद कौन सा इस्टेट आएगा मिजोरम मिजोरम के बाद कौन सा इस्टेट आएगा त्रिपूरा कोई नहीं आएगा नमस्ते थैंक्यू देश की बॉंडरी लाइन आ गई करेक्ट यहां पर चार दिख रहे थे इसके तुम नहीं तरह से तिरे पूरा राशने बोल दिया तो अब देखिए क्या है इस जगे समझिएगा कि इसको कैटेगरी तो स्पेशल है ही है मगर सर्जब इस्पेशल कैटेगरी है तो नागा लैंड को ले लिया यह हमें समझ मे आ गया मनिपुर को ले लिया यह समझ में आ गया मिजोरम ले लिया यह समझ में आ गया क्योंकि यह बेटा यहां पर मयानमार और बंगलादेश मयानमार वर्मा जो कंट्री है वहां पर इदर से इसकी बॉर्डरी लाइन बनाते है और यहां पर लाइफ बहुत ही तफ है यह वन टू तू त्री फोर इस्टेट हो गए इमेडियेटली बच्चों के मन में बात आती है सर ये वन टू त्री फोर आप बोल रहा है मगर ये भी तो इसके उपर है इसको इस काटेग्री में क्यों नहीं रखा गया इसकी लिमिट जो है वह 20 लाग क्यों कर दी गई इसको इसक इसलिए इनको ज्यादा मदद की जरूरत है इस ज्यादा मदद की जरूरत में स्टेट आ गया मनीपूर जोराम आगा लैंड तृप्रइम कह आप अससे कि की कैप यह ए कम से कुछ चीजे याद रह जाए अब हम लोग आते हैं नेक्स कंडिशन पे यह सबसे वीकर लॉट थी इन वीकर लॉट में फोर स्टेट रखी गई इसके बाद यह मिडल वाली लॉट है जिसका हाफ पोर्शन रखा गया यह जितने आप देखेंगे यह सारे के सारे मॉंटे प्लेन स्टेट इसमें नहीं है बगर यहां की पोजीशन दोड़ी इसी ठीक है पहले चार स्टेट थे फिर सिक्स इस्टेट आगए यह सिक्स इस्टेट कौन से हैं अरो आचल प्रदेस मेगाले पुड्डूचेरी सिक्केम सर यह स्टेट तो नहीं यूजियन टरेटरी है यहां पर हम लिस्ट जो है वह यूनियन टरेटरी का एक आगया पुड्डूचेरी बहुत ही पीछे है यह सिक्केम तेलंगाना और उत्राखंड बहुत बुरी लाइफ है मतलब बुरी क्या बहुत टफ लाइफ है यहां पर आप जाकर रही नहीं पाएंगी बेटा ऐसी पो है तो आप यहां की पोजिशन देख सकते हैं यहां तो रहना भी दिक्कत है कहां आप लगनों में रह रहे हैं तो इस जगे के लिए स्पेशल काटेगरी 20 लैक्स की रखी गई तो अब आपका काम क्या है कि इनको याद कर लेना कि हम लोग किस किस काटेगरी में 10 को हैंगे सर फिर बाकी जो बच जाएं उन सबको 40 में ले जाना अच्छा मैं अगर MP की बात करूँ तो MP कितने लैक के लिमिट में आएगा इसके बाद में अब आईये सर्विस के लिए अगर इनी के साथ ये लोग गुड्स भी यूज करते हैं दोनों डील करते हैं तो इसमें 10 लैक की ही खाली लिमिट है और ये 10 लैक की लिमिट में ही काम किया जाएगा तो यह देखिए इसके लिए कुछ ऐसी काटेगरी नहीं ह है बीस लाग वाली काटेगरी सिफ अरोनाचल प्रदेश, मेगाले, पुर्डूचेरी, सिक्केम, टेलगाना और उत्राखंड इतने एरिये के लिए 6 के लिए जरूरी थी बाकी ये कॉमन है तो आप इनको याद कर लीजेगा इसको याद करने में भी मैंने आपको कम से कम मनिपूर, मिजोरम, नागालेंड या आपके नागालेंड मनिपूर, मिजोरम सीक्वेंस में इतना मैंने आपको बता दिया याद की जो है थोड़ा बहुत आंसर लिखने लाएक अपना कुद तियार कर लीजेगा तो यह बाप के लिए वर्क हो गया किस चीच के लिए वर् आते हैं जिसमें आप बोर हो रहे थे उस कंडीशन को पढ़ने के लिए कि क्या यह थ्रैसोल लिमिट दे रखी और हम इसके पर कैसे आंसर लिखेंगे यही से बोर होना सुरू हुए थे यह देखो Special Category State means State as specified in the Article 279A यह जरूर अपने आंसर में लिखेंगा तो आंसर आपका थोड़ा सा रिच हो जाएजगा आप of the Constitution क्या-क्या है अपना अंसर इतना लिख करके आप रेडी कर सकते हैं किसी बुक से पढ़ लाए होंगे तो जो चार्ड बताया है वो आपके सब्सक्राइब कर देगा और कॉंसेप्ट को क्लियर कर देगा आप्टर देन बाकी डैप में जाने की जरूरत नहीं है इतने से आपके कंडिशन्स रेडी हो जाएंगे इतना आप समझ गया हो तो क्या आगे बढ़ें तो दो लिमिट मैंने आपको बताएं खाली गुड्स के लिए बताया गुड्स और सर्विस दोनों को ले करके बताया यहां पर आब आते हैं थ्रेसोल लिमिट के लिए पान मसाला टुबैको याद आ रहा होगा पान मसाला टुबैको हजाड़ एस टुलाइफ कित्ते परसेंट 28 परसेंट याद आया तो यहां पर भी काटेगरी में देखिए मनिपूर मिजोराम नागा लैंड सेक्वेंसे बात करें तो नागा लैंड मनिपूर और विजोराम तिरे पुरा आयन सबको अलग कर दो बागी सबको एक जैसे यह चार आप याद रखिएगा मगर गुड़ के केस में गुड़ के केस में यह वाली लिस्ट आपको याद रखनी है यह सो बुक होगी उससे नोट कर लिजेगा नहीं तो इस वीडियो को रिवाइंड करके देख लिजेगा अच्छा अब हम आते हैं अग्रिजेट टर्नोर कौन बताएगा कि जो यह लिमिड बार-बार देखी जा रही है नौचा मुटन परदेश में हैं तो यह 40.00,000 की लिमिड़ देखी जा जब आप बिजनेस कर रहे हैं, तो बिजनेस करते समय में, जो आइटम सेल करेंगे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? जो हम लोग सेल करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? अब जो सप्लाई होगी, वो सप्लाई जरूरी है कि सब चीजा टेक्सेबल हों. कि तो ऐसे भी तो आइटम होंगे जो एक्जेम्ट होंगे जिनके उपर टेक्स नहीं लगेगा तो अगर आपने मान लीजिए एक्जेम्ट बीस लाग का किया तो अगर इतना टोटल बिजनेस किया तो टोटल टर्ण ओवर आपका कितने रुपे का हो गया पॉटी फाइब लेक्स का तो यह जो टर्ण ओवर है इसको ले करके अब आप रेजिस्टेशन लिमिट में आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे अरे कुछ तो बोलो हाया नहीं में पर नहीं आएंगे क्यों नहीं आएंगे तो टैक्सेबल तो ट्वंटी फाइब लेक्ट बिल्कुल करेक्ट आंसर है हम नहीं आएंगे और हमें सिर्फ इसके लिए किसी को ही देखना है taxable को देखना है total को हमें नहीं देखना है exempt को हमें अलग कर देना है जितनी भी taxable supplies होंगी उनी को ही counting में रखा जाता है आगे बढ़ें येस सर्थ अब देखो इसलिए यहां पे देखो लिखा है made by taxable person चाहे किसी और किसी भी तरीके से उस पे काम किया गया हो note 1 a person shall be considered as exclusive supplier of goods ठीक है for calculation of aggregate turnover or supply made by the branches अंदर दा सेम पैन की सब पहली बता चुका हूँ कि पैन नमबर वगहरा होगा तो कर आप लोगों ने पैन नमबर वाला वीडियो लेक्चर दुबारा जाकर के देखा था पिषली वाली क्लास ने पूरा वीडियो पूरे रिकार्डिंग बताई थी एक एक चीज दे रखी थी नगमा बानो यस सर पैन का फुल फॉर्म क्या होता है पर्मानेंट अकांट नमबर किते डिजिट का होता है सर फिफ्टीन डिजिट का होता है फिफ्टीन डिजिट का होता है ते डिजिट का होता है फिफ्टीन डिजिट का होता है क्लास मैंने हिंट भी दे करके पढ़ाया था वन टू त्री पोर फाइव जी एस्टी जी एस्टीन होता है जी एस्टीन जो है दे रखा उसको पढ़ लीजिएगा ताकि हम लोग अगली क्लास में बात कर सकें क्योंकि यह आपकी आइडेंटिटी से रिलेटेड होगा बिजनस के लिए आंसर को एक्स्टेंट देगा क्वालिटी देगा समझ गये हैं यहां पर उसके पर बात नहीं करें क्योंकि आलड़ी उसका वीडियो आपको बनाकर दे चुके हैं अच्छा अब सर्क्राइजिस्टेशन के लिए हमें यहीं द्यान देना है थ्रेस्टोल लिमिट यहां किसी और तरीके से रेस्टेशन कर सकते हैं तो देखो रे इसका क्या मतलब है ईसका क्या मतलब है पर संबेकित eating entire स्टेट टैक्सेबल सप्लाई अगर वो इंटर स्टेट में सप्लाई कर रहे हैं जैसे की MP बिल्कुल ठीक स्टेट आपका बदल गया मतलब इसमें IGST आ गया और सेंटर इसमें वाल हो जाएगा तो ऐसी कंडिशन में आपका रेजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है पहला पॉइ स्टेबल सप्लाई यह कौन है हाया नहीं है अगर नहीं आता है तो नो बोल दिया करो ता कि मैं आगे बढ़ जाओं तो मैं बता दू टाइम क्यों वेस्टिया जाए जाए सब्सक्राइब करने लगते है तो इनको रेजिटेशन कराना पड़ेगा तो इनको रेजिटेशन कराना पड़ेगा सब्सक्राइब करने लगते हैं मैं नेक्स्ट पॉर्थ पर्संट वार्थ टू प्ए टेक्स अंडर रिवर्स चार्ज याद आगिया कि एक ग्जांपल धी यादा की परचेजर की responsibility हो जाएगी reverse charge उसको pay करना पड़ेगा yes sir reverse charge वालों को registration कराना पड़ेगा sir limit to 10 लाग की हमारी है कोई मतलब नहीं आप specified हो गए reverse charge आपकी responsibility डाल दी गई तो आप registration करा लेंगे next fourth person who are required to pay tax under section 9 electronic commerce operator साथ अब समझ गया होंगे electronic commerce operator कौन होता है yes sir याद करो normal charges reverse charges प्लाया था yes sir प्लाया था यसको आपरेटर्ड होगा उसको registration अपना कराना पड़ेगा non-resident taxable person making taxable supply इसको तो हर आलत में ध्यान देना है sir इसको आप हर आलत में क्यों बोल रहा है क्योंकि ये इंडियन नहीं है ये भारती है नहीं है ये बाहर का है गाव हो जाएगा अगर हम 40 लाक की लिमिट के इंजार करने लगेंगे तो 10 लाक का काम करके जिस पर tax देना चाहिए नहीं दुबारा इंडिया आएगा नहीं भाग जाएगा तो क्या करेंगा आप ऐसी कंडिशन में तो जो जितना जहां मिले वहीं पर उसको पकड़ लो तो यहां पर जितने पॉइंट आप देखेंगे उसमें ध्यान दीजेगा इनके उपर चांसे 40 लाक के नीचे के भी जादा जादा बन रहे हैं और ये भाग ना जाएं इसलिए इनको कंपल सरी कर दिया जा रहा है कि त्रेस्टोर लिमिट के बिना भी आप रेस्टेशन करवाईए नेक्स्ट पर्शन हुआर रिक्वायर्ट टू रिड़क्ट टेक्स अंडर 51 टीडियस जनरली यह गवर्मेंट वाला आता है टीडियस जो गवर्मेंट ही टीडियस वाल इनको काम कर रहे हो जा उसके पार्टनर की तरह काम कर रहे हो डील उसी को करनी थी मगर कर आप गए और वो बंदा टेक्सेविल है तो इसलिए फिर आपका भी रेस्टेशन होना जरूरी है नेक्स्ट इंपूर्ट सर्विस डिस्टिब्यूटर इटीसी जो बताया था उसको जो लोग इन्वेल करना चाहेंगे उनके लिए नाइन पर्सन वो सप्लाई गूर्ज अन सर्विस बोद अधर देन सप्लाई स्पेसिफाइड अंडर नाइन फाइफ दोदा इलेक्रोनिक कॉमर्स कहने का मतलब है कि इतने सारे पॉइंट्स तो आपको समझ में आ गया होंगे भले ही आप इन सब को रट एक्जाक्ली नहीं पाते हैं मगर आइडिया तो हो गया कि यह वो परसंस हैं जिनका रेजिस्टेशन होना कंपल सरी है फिर दीरे दीरे इनकी गहराई बढ़ जाती गहराई होने का मतलब कि जैसे अलक्ट्रोनिक कॉमर्स आपरेटर है तो उसके अंदर भी कई वाराइटी हो गई तो उनको अल को मिट देखे को बताइए तो अब इससे ज्यादा जो यह पार्ट है इन पॉइंट्स को ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी आप पढ़ लीजेगा आपका अंसर यहां से रेडी हो जाएगा अच्छा अब सर तोड़ा सा अगर इसके उपर हम ध्यान दे लें कि इनका जरूरी नहीं बात समझना अगर हम यह जान जाएं कि यह दिन इसे दिन कहते हैं तो अगर रात हम रिक अगनाइज नहीं कर पा रहे होंगे अपने कभी नहीं देखा वगर दिन जानते हैं तो डेका जस्ट अपोज़िट नहीं हो जाएगा हम अगर हैड को पैचानते हैं वहले टेल हमने नहीं देखा तो हम कह देंगे कि जो यह टेल है तोड़ी बुद्धी लगानी होगी उसी तरीके से अपने concept को मजबूत करने के लिए भी जानना ज़रूरी है कि कि इनको registration कराने की ज़रूरत नहीं है तो अगर इनको नहीं है यह रिकरनाइस कर लोगे तो बाकियों को है आगे बढ़े है यह सर्थ इसमें कौन कौन से पॉइंट्स हैं पड़ा पड़ा बता देता हूं आप लोगों को नमबर वन supplier of exempted supply मतलब जिसके उपर टेक्स नहीं लग रहा जिसको exempt कर दिया गया है वह जरूरी नहीं है कि वह रिश्टेशन करा है क्लियर डूसरा वारा देश एग्री कल्चर एक्विटी स्कुपर बेस्ट है हम उनको सपोर्ट करते हैं एन एग्री कल्चरिस्ट तु दा एक्टेंट आप सप्लाई और प्रड्यूस आउट आप कल्टिवेशन आप लैंड इस नाट रिक्वाइट अजिटेशन सर्वतल एक्सान किसान गरीव है विसके में एलप करनी है ध्यान दिन आज इन गाल करनी प्रमोट करना है उनको चोड़ा जा रहा है एंडी क्राफ्ट गूट्ज परसन इंगेज इंगेज इन सप्लाई अ अपनी क्राफ्ट गूट तो इसको रेजिस्टेशन कराना पढ़ता था कि नहीं कराना पढ़ता था इसको तो एक बंदा है उसने 10,000 के हैंडी का गुड्स बनाए और उसको उसने यूपी का था यूपी में ही सेल कर दिया तो बताओ क्या रेजिश्टेशन जिवत पढ़ेगी अब यही गुड्स उसने एंपी में जा करके सेल कर दिये तो आप तुरंत कहलेंगे सर यह तो इंटरिस्टेट है इंटरिस्टेट जैसे ही होगा वैसे इसको रेजिश्टेशन कराना पढ़ेगा तो हैं मगर अंडीजराफ वालों को रेजिश्टेशन कराने की ज़रूरत नहीं है नहीं है 40,000,000 के ओपर न अजब तक अधर वाई तो और अगर इंटरिस्टेट हो रहा है तो रेजिश्टेशन कराना पढ़ता था एंडीश्ट तो और वालों को छूट दे रख ही है नेक्स्ट जॉब वरकर जॉब वरकर विस्ट टर्ण ओवर इस लेज देन ट्वेंटी टैनलेकर एक्जन फॉर्म रिजिस्टेशन जैसे इनके उपर पर प्रताया गिया है इनके लिए सर्य जॉब वरकर हैं कौन से चोटे-चोटे काम करते हैं दिको दा एक्जंशन इस एक आंसर तो हमको पता है क्या आंसर एक हमको पता है जो हम बता सकते हैं चालेस लाग के नीचे है रेजिटेशन नहीं कराना पर से इंटर इस्टेट सप्लाइं आप टैक्सेबल सर्विसेज आर नॉट रिक्वाइड तो रेजिस्टर इव लेस देन 40 लैक्स बहुत ध्यान से बहुत ध्यान से मैं क्या बोलने जा रहा हूँ शर्विसेज की बाद हो रही है गुट की नहीं हो रही है अगर याट लियूत के गुट डूं कुरते हैं MP महीं तो जाकर सेल करते हैं तो कडिया मनबदित पाइड यहां पर सर्विस से मश्राइस पर सर्विस से रिगार्डिंग बात है ठीक अज़र यहां पर में रूपय का डिफरेंग किस तरीक जो टॉप वाली बात है है वो इंटर इस्टेट की बात ली जा रही है आई एस मतलब इंटर इस्टेट यहां पर लिखा और सेकेंड वाले में e-commerce को एट किया जा रहा है e-commerce operator अब आप सब लोग e-commerce operator को बहुत दंग से पहचानते होंगे कि यह वो बंदे हैं जिनको रेश्टेशन कराने की जरुर्यत नहीं होती सर्विस प्रोवाइडर नोटिफाइट बाइंट दैन नेक्स्ट है नोटिफाइट बाइग वर्मेंट इसका क्या मतलब जिससे गवर्मेंट खुश हो जाए उसको नोटिफाइट कर दे यह यह लोग एग्जेम्ट है यह लोग मिट के तुरूर अच्छा इसी पे ही अभी छोटा साही है वालेंटी रिजिस्टेशन क्या होता है वालेंट्री ए परसंट दो नॉट लाइबल तू रिजिस्टेशन अंदर दा सेक्शन 2224 में गेट इमसेल रिजिस्टर वालेंटरी और अल प्रोविजन आप सीजी एस्टी 24 conforme самое सेवैंटियर अंदर एक डॐ अप्ली केविल केविल तूटा संट लοह ने आज दो बाते करी करी सबसी कहां पताई वालेंट्री बिटा बताई तो लन्री वालेंट्री का मतलब कि अपने मन से अगर किसी का मन करे कि नहीं भाई हमें रेशिशन करा लेना है कोई दबाओ नहीं है तो वह सब किस में आ जाएंगे वह सब वालेंटे रेश्टेशन गजाएंगे तो आज हम लोगों ने दो चीजें कवरणी करी एक माँडेटी रेजिस्टेशन एक वालेंटरी फिर हाँ बेटा इतना ही है वालेंटरी बस इससे ज्यादा नहीं है क्योंकि बागी सब चीज़े मैंडेटरी ले जाता है मैंडेटरी में आपको टिपिकल पॉइंट पढ़ना था मैंडेटरी में हम लोगों ने क्या-क्या चीज़े पढ़ी एक तो थ्रेस्वोल लिमिटी पढ़ लिया इसके बाद हम लोगों ने मैंडेटरी में पढ़ा कौन-कौन एक्जैम्ट है जिनको नहीं कराना है और क्या पढ़ा था इसका ए जिसमें रेजिस्ट्रेशन जो लिमिट के अकौर्डिंग था लिमिट आप को बता दी थी एक चार्ट दिखा दिया था सर कौन था जिसमें इस्पेसिफाइड इस्पेशल कैटिगरी बताए थे कि नहीं बताए थे यह वाला तो यह हो गया थ्रेस्वोल लिमिट के थुरू फार्ट करने के लिए जिसमें गुड्स भी था सर्विस भी था और दोनों इसमें इंक्लिूड हो गई थी यह पहली चीज बताई थी जिसमें थ्रेस्वोल लिमिट के हिसाब से रेजिस्टेशन होना चाहिए था यह देखो पॉइंट नंबर भी क्या कहता है पॉइंट नंबर भी रेजिस्ट्रेशन है मगर थ्रैसोल लिमिट की जरूरत नहीं है कंपल्सरी इसके लिए देशी भासा में आप वर्ड समझ रहे हैं ओके यह सर्फ कि फिर सी किनके लिए रेजिस्ट्रेशन जरूरी नहीं है ए बी और सी बसकतम तीनी पॉइंट इसमें देखो आपने पड़े आज तो त्रैसोल लिमिट पे अपने आंसर कॉपी पे अगर आप रेडी करके रखेंगे तो आपके लिए भी आसान रहेगा और यहां पर मैंडेट्री में मैंने दिखा भी दिया कि तीन पार्ट आपके मैंडेट्री की हैं जो त्रैसोल लिमिट की वजह से होंगे बी जिनकों पर त्रैसोल लिमिट नहीं है मगा तब भी रेजिस्टेशन कराना है सी जिनको रेजिस्टेशन नहीं कराना है और वॉल इंट्री कंप्लिटेट येस अब बस दो बचे हैं ये दो दो अगली वाज़